किसी सुकून वाली जगा पर बैठ कर बात करते हैं अब बहुत बिजी हूं मेरे पास टाइम नहीं है एफने सीरियस हूं बहुत सीरियस गुस्सा मत दिलाओ सिर्फ बात करनी है प्लीज प्यार से कह रहा हूं अगर तुम्हें कुछ नहीं कहना था तो मेरे ऑफिस में गुसकर स्तीफा भाड़ने की क्या जरूवत थी बताओ ना मझे क्योंके मेरी मर्जी डेफने मैं तुम्हे देखो डेफने समझो तुम्हें घुसा आया और मुझे छोड़ गी मगर दिल से नहीं छोड़ा हूं है मेरी फैमिली के लोग असानी से छोड़ते नहीं हैं लेकिन खुद पर काभू रखते हैं वहो ठीक है तो यह बात है अगर तुम इतनी जिद्धी हो तो मैं तुम्हारी जिद्ध खतम करके रहूंगा अगर फ्री हो तो यह मॉड्यूल चेक कर लोगी प्लीज मैंने पाइथाउन के साथ कोड़िंग की है मगर प्रोग्राम चल नहीं रहा यह यहां पर कुछ कोड़ है रड़ था और यह हो गया ठीक है थाइंक्यू सो मज़ प्रोग्राइड दानिया बाहर जाओ यालिम सर मैं और टेफ ने थोड़ा को ज़रूरी काम कह रहे हैं बाद में कर लेना काम जाओ कोई बेवकूफ रवगी हो ज्याई करें प्लान क्या तुमारा कोई प्लान नहीं है डेफ ने यार प्लीज मुझे अकेला छोड़ो यालन बहुत सारे काम करने हैं मुझे जब तक बात नहीं हो जाएगी मैं नहीं जाओंगा समझी चलो लड़की अब बताओ मुझे स्तीफा क्यों फाड़ा था तुमने ज्यालन मुझे इस बार में कोई बात नहीं करनी है जब तक नहीं बताओगी मैं यहीं बेटा रहूंगा जो चाहिए करो एसा नहीं कर तुम्हारे सामने हाथ जोड़ने पड़ें ताकर तुम कुछ बात करो जानती हो जिन्दगी बहुत अजीब है कि डेफने बरूची कि खामोश है वह मेरे ख्याल है आपको डेफने के कमरे में आकर देखना चाहिए यालन साथ भाहीं पार है और डेफने उनकी वज़े से परिशान हो रही है बस करो तुम जानती हो ना कि इस तरह तुम जीत नहीं सकते इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा चलो बोलो चलो जवाब मुझेश tu ने कोईश्टस अ का यज कि आफने कि मेरी चाहन क्यों किरशा है और मैं तुम्क्रीं अवारी आवास सुनना चाहता हूं तुम्हारा मिस कर रहा पहुत ज्यादा यार हाँ है अधिए जफ ने वह मुझे इससे कुछ बात करनी थी बहुत जरूरी बात थी अभी करनी है क्या बात थी कुछ tips लेनी है तुमसे है बिल्कुल सही कहा tips लेनी है थोड़ी देड़ तो रुख जाए ममा